हाई फ्रेंड्स, वल्किम एकटुमे चानल तो आज सैलासा पैप को कलोर करेंगे, अपझेख सकती हो कितना कलर इसका निकल गया, तो इसको कलरिंग करेंगे, कल्लिंग करनके ले लटो किया, पेंट स्प्रेय से करेंगे, इसको 400 आप देख सकती हो, इसको मैंने 2कान से 150 पे कर देख सकते हुपर एर बबल हो रहा है तो इसमें क्या है कि दूल भी है तो इसको साप करना है तो इस चीज को अब ध्यान में रखके पेंट करना है तो एक बार आपको देखा रहा हूं पेंट करने के सामय तो कुछ यसों को आपको कवर करना है ताकि उसमें पेंट लगता है तो इसको अब धियान में रख के जो आपनी पीछे इसलेका प्रे करेंगे पहला कोट मारेंगे तो मैंने इसको एक ही कोटिंग के आथा तो आप देख सकते हूं तो आप देख सकते हुआ भी हमने नई कावर के आता नुसमे लगया वाइट पे तो इसले आपको कुछ इसोंको कावर करना है तकी पेंट उसमें तो पेंट नार लगये मैंने कराँ तो आप इस गलती मत करना तो मैंने एक बार के पेंटिंग का वीडियो कि आता दो दूसरी आव थिसरी में तोड़ा तोड़ा से आपको इसको इसको प्रापर्ली तरकες से ट्रेτιंट करना है तो इसको दूल होने से भी इर बोबल और प्टेंट अच्छा नहीं प्रेड़न लगेगा तो इसलिए आपके उसको पहले वाश करना है वाश करने के बाद उसको पूरा तरकाश चलेक अच्छे कब्टे से क्लेंब करके टेन्ट को स्प्रे करना है तो आप देख फीचलेचर का तो पूरा पेंट निकल गया तो इसको पहले एक कोटिंग मरेंगे तो मैंने इसको तीन बार कोटिंग केया था तो आपको एक ही कोटिंग इसमें वीडियो में डाल रहा हूं तो कुछ इस तरह जासा आपको पेंटिंग करना है नेकी जगह इसको पेंटिंग नहीं करना है तो अब देख चुकतो एक बार मेने पेंटिंग है और दूसरी बार तो इस तरह आपको तीसरी बार भी करना है तो आप इस अंदर थीर बार करेंगे तो paint अच्चा लगता है तो कुछ चीस इसको आप देख करहूं paint लग रहा है तो इसले आपको पूरा cover कर रहा है तो आप देख सकती हूँ अलग गया इसको मैं इने clean कर रहा हूँ तो यहां भी अंदर junk पड़ रहा था तो इसको भी paint कर रहा हूँ तो अब देख सकती हूँ बैटर की नीच लग इस अमें junk पड़ रहा था तो इसको भी paint कर रहा हूँ तो इस तरह आप इसको paint कर सकती हूँ तो paint करने से पहले आपको ध्यान में ना लगें तो आप इसको ध्यान में रखके paint करना है तो आप देख सकते हो मैंने 3 coating मा रहा है तो इसको शोकने देंगे तो यह अच्छे सतर्के से painting लगता है तो बस इतना ही तो इस वूड़े में तो फिर मिलेंगे अधर वूड़े अपधे